हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है दोस्तों फिर से आप लोग धमाकेदार वीडियो लेके आया। आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा चैप्टर नंबर 5 में एक्सरसाइज 5.2 में क्वेश्चन नंबर 7। तो पूरे वीडियो दोस्तों एंड तक जरूर देखिएगा दोस्तों हर चीज सीखने के लिए। और दोस्तों कहना चाहूंगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके एक अच्छा कमेंट कर देना और जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर कीजिएगा, इसे हर एक लोग कुछ नए नए चीज सीख सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। देखिए दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन नंबर 7 लेके आया हूं मैं। यहां पर क्या दिया है वो पढ़ लेते हैं हम लोग। सबसे पहले दिया हुआ है यहां पर find the 31st term. Okay, 31st term find करना है तो यहां पर लिखता हूं मैं A31 equal to question mark. उसके बाद दोस्तों लिखा हुआ है 11 टर्म is 38, तो यहां पर 11 टर्म 38 मतलब A11 equal to 38 दिया हुआ है, इतना क्लियर हो गया। उसके बाद दोस्तों दिया हुआ है and the 16th term is 73, तो A16 equal to 73, ये इंफॉर्मेशन मुझे मिल गया। अब दोस्तों क्या करना है, हमें फाइंड करना है A31 find करना है। कैसे फाइंड कर पाएंगे इस तरह के सम को? अब वो ध्यान से बताऊं दोस्तों, तो यहां पर क्या करना होगा आपको, जो दिया हुआ है उसको लेकर चलो, आंसर अपने आप आ जाएगा स्टेप बाय स्टेप। देखिए कैसे, आइए आपको बताता हूं। देखिए A11 equal 38 दिया हुआ है, तो यहां पर लिखिए आप, यहां पर कलर चेंज कर लेता हूं मैं यहां पर कि A11 equal to formula क्या होगा दोस्तों, A plus यहां पर 10D होगा। इतना क्लियर हो गया। A11 क्या दिया है यहां पर 38 इक्वल टू यहां पर A plus यहां पर 10D, ये मेरा इक्वेशन फर्स्ट आ गया। अब सेकेंड इक्वेशन निकालेंगे, तो सेकेंड इक्वेशन के लिए मैं यहां पर लिखता हूं कि A16 equal to A plus यहां पर 15D, तो यहां पर A16 दिया है, 73 दिया हुआ है, तो यहां पर A plus यहां पर 15D, ये मेरा सेकेंड इक्वेशन आ गया। ठीक है, अब क्या कहेंगे दोस्तों, फर्स्ट इक्वेशन और सेकेंड इक्वेशन को दोस्तों एलिमिनेशन मेथड से हम A और D का वैल्यू फाइंड करेंगे। तो यहां पर लिखता हूं मैं कि भाई 38 इक्वल टू A plus यहां पर 10D और यहां पर 73 इक्वल टू A plus यहां पर 15D। अब क्या कहेंगे दोस्तों, यहाँ पर साइन देखेंगे हम लोग, तो यहाँ पर प्लस साइन है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस है तो माइनस, ये प्लस है तो माइनस। अब क्या होगा दोस्तों, जो 15 का साइन प्लस था प्लस नहीं रहा, अब क्या होता तो माइनस हो गया है। तो माइनस प्लस देखेंगे, माइनस प्लस माइनस कैंसिल हो गया ये। अब यहाँ पर माइनस प्लस माइनस, तो 73 माइनस 38, तो यहाँ पर 7 6 बन जाएगा, यहाँ पर 13 होगा, 13 में से 8 गया तो 5, 6 में से 3 गया तो यहाँ पर 3 आएगा, तो यहाँ पर माइनस 35। यहां पर दोस्तों प्लस माइनस माइनस हुआ, यहां पर माइनस का साइन यहां पर आएगी और 10 और 15 माइनस करोगे तो आपको क्या मिलेगा, माइनस 5 मिलेगा, वो भी d के साथ। ठीक है, उसके बाद दोस्तों ये माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। देखिए यहां पर ये माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, 35 अपॉन 5 इक्वल टू d, तो d का वैल्यू क्या होगा, 5 7 जा 35, तो यहां पर क्या आ गया, 7 आ गया। क्लियर। अब देखिए d का वैल्यू 7 आ गया। अब क्या करना है दोस्तों, a का वैल्यू निकालना है। तो a के वैल्यू निकालने के लिए या तो मुझे इक्वेशन 1 में पुट करना होगा या तो मुझे इक्वेशन 2 में पुट करना होगा। आप किसी में भी पुट करोगे आपका वैल्यू इजीली निकल आएगा। तो यहां पर देखता हूं मैं, तो इक्वेशन फर्स्ट में ही पुट करता हूं। ठीक है, तो यहां पर लिखूंगा putting the value of d In first equation लिख दिया मैंने यहाँ पर। अब यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन लिखा है मैंने, तो फर्स्ट इक्वेशन क्या है दोस्तों, 38 इक्वल टू ए प्लस यहाँ पर 10d है, राइट। तो 38 यहाँ पर लिखा मैंने, ये a यहाँ पर लिखा, ये 10 और d का वैल्यू यहाँ पर 7 है। तो 38 इक्वल टू ए प्लस 10 7 जा 70 होगा। अब यहाँ पर देखोगे ध्यान से दोस्तों, इसे रफ कर लेता हूँ, ऊपर जो यहाँ पर रफ वर्क किया था मैंने, स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे दोस्तों, टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा, इजी वे में आप सॉल्व कर पाओगे और सीख जाओगे। तो यहाँ पर 38, तो ये प्लस 70 इधर आके माइनस 70 में कन्वर्ट हो जाएगा, यहाँ पर ए आ जाएगा। अब दोस्तों 70 में से आपको 38 माइनस करना है, तो ये 7 6 बनेगा, यहाँ पर 10 होगा, 10 में से 8 गया तो 2, 6 में से 3 गया तो यहाँ पर 3, तो यहाँ पर माइनस 32, ये मुझे ए मिल गया। अब क्या फाइंड करना है दोस्तों, लास्ट में दोस्तों A31 find करना है। तो A31 के लिखेंगे हम लोग A31 equal to A plus 30D। अब A का वैल्यू मुझे मिल चुका है, A का वैल्यू क्या है दोस्तों, माइनस 32 है। अब यहाँ पर 30 और D का वैल्यू क्या है दोस्तों, अभी फाइंड किया हम लोग ने, क्या फाइंड किया 7, तो यहाँ पर 7 लिखूंगा। माइनस 32 यहाँ पर प्लस 7 3 21, 0 साथ में आ गया। अब माइनस प्लस माइनस करना है तो 210 माइनस 32, तो ये 1 0 बन जाएगा, यहाँ पर 10 होगा, 10 में से 2 गया तो 8 और 20 में से 3 जाएगा तो यहाँ पर 17 आएगा, राइट। तो 178, तो हमारा A31 क्या आया दोस्तों, 178। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों जो भी मैंने इस वीडियो में सिखाया आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट करके बता सकते हो। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ये भी लिखकर बताइए, और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए, इससे हर एक वीडियो आपको ईजिली मिल पाए। तो फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए, ऐसे ही प्यार देते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक thank you so much, bye dear student.